Hello everyone, welcome to deeplylearn. आज हम बात करने वाले हैं JavaScript में operators के बारे में। operators क्या होते हैं? operators एक सिंबल है, ये कैरेक्टर्स होते हैं जो कि किसी भी ऑपरेशन को परफॉर्म करने के लिए यूज होते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर बात करें तो आपको पता है कि अगर आपको दो नंबर्स का सम करना है तो आप प्लस operator यूज करते हैं। तो प्लस क्या है? एक कैरेक्टर है, कह सकते हैं कि एक सिंबल है जो कि क्रॉस जैसा दिखता है, वो प्लस के लिए यूज होता है। मल्टीप्लिकेशन की बात करें तो ये कंप्लीट एक क्रॉस होता है एक्स जैसा, तो ये कैरेक्टर्स हैं। तो operator सिंपली एक कैरेक्टर्स हैं जो कि एक स्पेसिफिक टास्क को परफॉर्म करने के लिए यूज होते हैं। अभी JavaScript में बात करें तो इसमें मेनली तीन टाइप के operators होते हैं जिनको बोलते हैं binary, unary and ternary. Binary and unary ये तो कॉमनली यूज होते हैं। टर्नरी क्या है कि एक स्पेशल टाइप का operator है जिसको कंडीशन बेसिस पे हम यूज करते हैं। बाइनरी की अगर बात करें तो बाइनरी क्या है कि जिसमें कोई भी operator है, जैसे आप प्लस दे रहे हैं तो प्लस के दोनों side left and right both side में आपको ऑपरेंड्स देना है। ऑपरेंड्स क्या होते हैं? जिस पे आप एक्शन परफॉर्म करते हैं। Like टू प्लस थ्री आप कर रहे हैं तो टू एंड थ्री ये आपके ऑपरेंड्स हैं और प्लस जो है ये आपका operator है। जैसे अगर मैं बताऊं, जैसे मान लीजिए टू प्लस थ्री आपने किया तो ये टू जो है ये आपका टू एंड थ्री ये आपके ऑपरेंड्स हैं और जो प्लस है ये आपका operator है। तो आप समझ गए operator क्या है, कोई भी एक स्पेसिफिक टास्क को परफॉर्म करने के लिए एक स्पेशल कैरेक्टर है कह सकते हैं जो कि यूज होता है उस टास्क को परफॉर्म करने। अगर आप प्लस यूज कर रहे हैं तो ये सम करेगा, माइनस कर रहे हैं तो ये सब्ट्रैक्ट करेगा। तो JavaScript में डिफरेंट टाइप के operators होते हैं जिसको हम वन बाय वन देखेंगे। इसमें हम बस बेसिक operators देखेंगे जो कि है assignment operator, assignment, arithmetic, string operator and comparison operator. तो शुरू करते हैं पहले assignment operator से। तो अभी हम देखते हैं assignment operator. Assignment operator क्या होता है, आप डेफिनेशन देख सकते हैं। Assigns a value to its left operand based on the value of its right operand. ये क्या करता है कि जो भी operator के राइट साइड में है उसकी वैल्यू को लेफ्ट साइड में जो आपने ऑपरेंड डिफाइन किया है उसमें ये स्टोर कर देगा। फॉर एग्जांपल लाइक यहाँ पे आप देख सकते हैं x इक्वल्स टू ऐसे एक डमी फंक्शन क्रिएट किया गया है। तो यहाँ पे जो इक्वल्स टू है ये हमारा है assignment operator. ये क्या कर रहा है कि इसकी जो भी वैल्यू आएगी फंक्शन की उसको x में असाइन करेगा। फॉर एग्जाम्पल अगर आप यहाँ पे देखिए, जैसे मान लीजिए आपने एक वेरिएबल क्रिएट किया वेर X equals to five. इसमें क्या कर रहे हैं कि आपने एक वेरिएबल डिक्लेयर किया है भाई x है और इसमें वैल्यू स्टोर कर दो फाइव। ये जो इक्वल्स टू साइन है ये assignment operator है जो क्या कर रहा है कि फाइव की वैल्यू को जो कि राइट साइड में है, इस ऑपरेटर के राइट साइड में है, इसकी वैल्यू को लेफ्ट साइड में जो अपने ऑपरेंड x create किया है उसमें इसको असाइन कर रहा है। ये होता है हमारा assignment operator, जिसमें कि आप सिंपल वैल्यू को किसी वेरिएबल में असाइन करते हैं। दूसरा अगर बात करें असाइनमेंट में तो ये इसमें भी थोड़े से डिफरेंट टाइप के हैं, डिफरेंट फॉर्म है असाइनमेंट करने का। तो दूसरा है हमारा एडिशन असाइनमेंट। इसमें क्या होता है, जैसे मान लीजिए ये हमने क्रिएट किया है, अभी हम बोल रहे हैं कि आप x को, x में जो आपने फाइव स्टोर किया है इसको आप इंक्रीज कर दो। आप ऐसे कर सकते हैं x equals to x plus five. ये बेसिक वे है। इसमें आप क्या कर रहे हैं कि x को रीअसाइन कर रहे हैं। ये हमने पिछले वीडियोज में देखा था कि आपने कोई वेरिएबल अगर x create किया है तो आप x equals to six seven eight nine जो भी आपको रीअसाइन वैल्यू करना है, वैल्यू को चेंज करना है, वो आप कर सकते हैं। तो हम ऐसा भी कर सकते हैं कि x equals to x plus five लिख देंगे तो इसमें क्या होगा कि x की जो वैल्यू थी उसमें फाइव ऐड हो जाएगी। तो अगर इसको मैं प्रिंट कराऊं तो देखिए क्या प्रिंट करेगा। हम x को प्रिंट करते हैं तो ये टेन प्रिंट किया। इसने क्या किया कि x की वैल्यू यहाँ से ली और ये इसमें फाइव और ऐड कर दो। फॉर एग्जांपल मान लीजिए मैं इसमें सेवन ऐड करता हूँ फॉर मोर क्लियरिटी। ये देखिए x की वैल्यू क्या थी फाइव, वो फाइव यहाँ आई प्लस सेवन हो गया और ये वैल्यू असाइन हो गया x में। तो ये है हमारा एडिशन असाइनमेंट। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि x equals to x plus function किए हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमने इसको ऐसे भी लिखा है। तो ये क्या है, इसको बोलते हैं शॉर्ट हैंड। ये जो भी काम हम इससे कर रहे हैं इसका शॉर्ट हैंड कहना है मतलब शॉर्ट फॉर्म है। आप इस एक्सप्रेशन को यूज करके भी कर सकते हैं। मैं आपको दिखाता हूँ इसका मतलब क्या है। जैसे यहाँ पे जो हमने ऐसे किया है, इसको आप इस कंप्लीट पार्ट को हटाइए। यहाँ पे जो, यहाँ पे आपने प्लस एक्स, एक्स प्लस लिखा है, इसको हटाते हैं और प्लस के पहले जस्ट एक हम इक्वल्स टू के पहले जस्ट हम एक प्लस साइन दे देंगे। तो ये क्या करेगा, x plus equals to seven. ये इक्विवेलेंट है। ये समझिए कि हमने इसी को लिखा है ऐसे, जो पहले हमने लिखा था, तो इसका मतलब ये है, ये जो तीन तीन कैरेक्टर्स हैं इक्वल्स टू एक्स प्लस, इसके जगह पे हमने बस लिखा है प्लस इक्वल्स टू। ये समझिए कि इसके इक्विवेलेंट है, वही चीज है। अभी मैं इसको प्रिंट करता हूँ, देखिए रिजल्ट क्या आएगा, सेम रिजल्ट आएगा। ये देखिए ये अभी भी ट्वेल्व आया। तो ये ऑटोमेटिक JavaScript इंटरनली ऐसा समझ ले रहा है कि हम इसको री एडिशन असाइनमेंट कर रहे हैं, इसमें x प्लस सेवन कर दिए।
अभी मान लीजिए हम दूसरा देखते हैं सब्ट्रैक्शन, हमें कुछ घटाना है तो सेम है। अब जैसे मान लीजिए कि x को हम थोड़ा बड़ा नंबर ले लेते हैं, जैसे 10 ले लिया, अभी हमको घटाना है तो एक तो तरीका ये है कि x equals to x minus seven कर दें, जो हमारा ट्रेडिशनल वे है, बेसिक वे है। ऐसे ये तो आपको क्लियर समझ आ रहा होगा कि हमने जस्ट x लिया और x की वैल्यू यहाँ आई, उसमें सेवन माइनस कर दिया तो ये थ्री आउटपुट देगा। बट इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं कि x minus minus equals to, ये सेम लॉजिक है, सेम एक्सप्रेशन ये समझेगा इंटरनली JavaScript, बस उस बड़े वाले एक्सप्रेशन का ये शॉर्ट हैंड है, शॉर्ट फॉर्म है, इसका आउटपुट भी थ्री आएगा। अगला बात करें मल्टीप्लिकेशन, ये सेम है, इसमें भी यही है। अभी आगे हम बात करेंगे जब Arithmetic operators बात कर लेंगे तब I think ये आपको ज़्यादा समझ आएगा कि मल्टीप्लिकेशन क्या है, ये डिवीजन क्या, असाइनमेंट क्या आता है, उसके ऑपरेटर का सिंबल क्या है और कैसे काम करता है, रिमाइंडर असाइनमेंट क्या है। बाकी अभी आप समझ गए हैं कि ये असाइनमेंट वाला ऑपरेटर क्या है कि आपको शॉर्ट हैंड यूज कर सकते हैं, जो भी यहाँ पे हमने लाइक डिवीजन के लिए स्लैश यूज करते हैं तो ऐसे किया तो इक्वल्स टू के जस्ट पहले लिख सकते हैं। आपको रिमाइंडर यूज करना है तो आप ऐसे करेंगे, उससे बेहतर है शॉर्ट हैंड में परसेंटेज का साइन दीजिए, then आप इक्वल्स टू कर दीजिए। मल्टीप्लाई करना है तो स्टार साइन होता है, तो आप ऐसे लिख सकते हैं। ये होते हैं शॉर्ट हैंड, कोई भी ऑपरेशन आप परफॉर्म कर रहे हैं, कोई भी ऑपरेटर यूज कर रहे हैं तो उसका एक शॉर्ट हैंड फॉर्म है, तो आप इस तरह से लिख सकते हैं। तो ये थे हमारे कुछ assignment operator. अभी हम देखते हैं Arithmetic operators क्या होते हैं। ये देखिए, An arithmetic operator takes numerical value, either literals or variables, as their operands and returns a single numerical value. The standard arithmetic operators are addition, subtraction, multiplication and division. These operators work as they do in most other programming languages when used with floating point numbers. In particular, note that division by zero produces infinity. इसका मतलब क्या है कि जो Arithmetic operators हैं, या तो ये लिटरल लेते हैं या वेरिएबल लेते हैं, और जो भी आप उनका ऑपरेटर यूज किए हैं उसके बेसिस पे ये एक सिंगल न्यूमेरिकल वैल्यू आपको रिटर्न करते हैं। अब बेसिक Arithmetic operators कौन-कौन से हैं? एडिशन हो गया प्लस, सब्सट्रैक्शन हो गया माइनस, मल्टीप्लिकेशन हो गया। इसमें प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में हम स्टार यूज करते हैं, ना कि क्रॉस यूज करते हैं। सिंपल मैथ में हम क्रॉस यूज करते हैं लाइक एक्स। डिवीजन में क्या है, हम स्लैश यूज करते हैं, ये फॉरवर्ड स्लैश है। और ये ऑपरेटर्स के बेसिस पे हमें एक सिंगल न्यूमेरिकल वैल्यू आता है। और यहाँ पे नोट करने वाली बात यह है कि अगर आप किसी वैल्यू को जीरो से डिफाइन, अ, डिवीजन कर रहे हैं, जीरो से आप डिवाइड करने जाएंगे तो ये इन्फिनिटी प्रोड्यूस करेगा, जैसा कि नॉर्मल मैथ में भी होता है, ये आपको पता होगा। तो अभी हम कुछ देखते हैं कि न्यूमेरिकल operators पे कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। तो जैसे मान लीजिए यहाँ है, जैसे मान लीजिए कि आपको थ्री एंड फोर का मल्टीप्लिकेशन करना है, तो आप ऐसे कर सकते हैं x इक्वल्स टू थ्री, जैसे कि आपको पता है कि स्टार से हम न्यूमेरिकल, मल्टीप्लिकेशन का operator use करते हैं। सबसे पहले देखते हैं हम एडिशन, थ्री प्लस फोर किया तो ये आपका आउटपुट दे देगा। ओके, यहाँ पे हमने कुछ प्रिंट नहीं किया है तो हम इसको प्रिंट कर लेते हैं एक्स, तो ये देखिए सेवन दे दिया। इसको हम ऐसे भी कर सकते हैं कि x में हमने थ्री दिया, एक हमने दूसरा वेरिएबल लिया y, इसमें हमने फोर दिया और कंसोल डॉट लॉग में हम बोल रहे हैं कि x plus Y को प्रिंट करो ऐसे, तो ये आपका x plus Y करेगा। आप चाहे तो आप एक तीसरा वेरिएबल बनाइए जिसमें आप रिजल्ट कर दीजिए, result equals to x plus y. ये सेम वे में काम करेगा। ये क्या कर रहा है कि आपने x create किया, x में वैल्यू असाइन किया आपने थ्री, assignment operator का यूज करके, then y, और फिर आप बोल रहे हैं कि ठीक है रिजल्ट में आप असाइन करो क्या भाई, तो x plus y, x और y के जो भी वैल्यूज हैं उनके एडिशन को आप रिजल्ट में असाइन करो। तो यहाँ पे जो आप कर रहे हैं ये है हमारा arithmetic operation, और यहाँ पे ये जो इक्वल्स टू है ये हो रहा है assignment operator use हो रहा है, और इसके बेसिस पे आप हम रिजल्ट को अब यहाँ पे आप देखिए x plus Y ना करके हम यहाँ पे रिजल्ट कर सकते हैं, ये प्रिंट करेगा तो ये भी सेवन ही प्रिंट करेगा। तो ये था हमारा arithmetic का ये फर्स्ट एडिशन operator. दूसरा अगर हम बात करें मल्टीप्लिकेशन, सेम इसमें भी है। मल्टीप्लिके-, मल्टीप्लिकेशन में एक तो आप सिंगल लाइन में ऐसे कर सकते हैं, वेयर मान लीजिए multiply equals to three into four, आप ऐसे कर सकते हैं। इसको मान लीजिए हम प्रिंट करते हैं ऐसे, इस ऊपर वाले कमेंट, अ, लो-, कोड को हम कमेंट कर देते हैं। ये देखिए थ्री इंटू फोर ट्वेल्व आ गया। आप चाहें तो सेम इसको मैं कमेंट करता हूँ, इसको अनकमेंट करते हैं। अब यहाँ पे जो आपने एडिशन operator use किया था सम करने का, यहाँ पे आप एक्स स्टार वाई लिख दीजिए। ये क्या करेगा, यहाँ से वैल्यू लेगा ये जो आपने असाइन किया है और उनका मल्टीप्लाई कर देगा। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे रिजल्ट वही आ रहा है। मान लीजिए थ्री इंटू फाइव कर रहे हैं तो ये आपका फिफ्टीन रिजल्ट कर देगा। तो ये है हमारा मल्टीप्लिकेशन का operator. अगर हम बात करें डिवीजन का, तो डिवीजन का आपको पता है, मैंने बताया कि आप यहाँ पे स्लैश यूज करते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं डिवीजन करने के लिए हम स्लैश यूज करते हैं। तो जहाँ पे स्टार है यहाँ पे हम स्लैश कर देंगे। तो जैसे मान लीजिए कि x इक्वल्स टू ट्वेल्व लिखा है और y equals to four लिखा है, इसको हम डिवाइड करते हैं तो आपका रिजल्ट आ गया थ्री। आप चाहें तो सिंगल लाइन में कर सकते हैं जैसे हम लोग कर रहे थे ऐसे यहाँ पे थ्री स्लैश फोर, तो ये सेम रिजल्ट आपको प्रोड्यूस करेगा। तो ये हो गया आपका डिवीजन का। यहाँ पे एक और operator होता है परसेंटेज का। डिवीजन एंड परसेंटेज में एक डिफरेंस है। जैसे मान लीजिए कि इसको मैं थर्टीन किया, ये देखिए, ये पॉइंट में रिजल्ट दे रहा है 3.25। अगर यहाँ पे मैं परसेंटेज करता हूँ, ये देखिए, तो ये क्या दे रहा है, वन। अब ये वन कहाँ से आया? वन क्या है कि रिमाइंडर है। आपको कोई, आप डिवीजन कर रहे हैं, आपको ये पता करना है कि उसमें रिमाइंडर कितना बच रहा है, तो उसके लिए हम परसेंटेज यूज करते हैं। लाइक थर्टीन में अगर आपने फोर से डिवाइड किया होगा तो थ्री टाइम्स तो ये कम्प्लीटली चला गया, फोर थ्री जा ट्वेल्व, देन बचा वन। तो जो वन है ये, ये इस रिजल्ट में आ रहा है। तो आपको ये जैसे इन जगहों मतलब इसका यूज केस क्या हो सकता है, जैसे मान लीजिए आपको बोला जाए कि आप ऐसे आपको नंबर्स का लिस्ट दे दिया जाए, बोला जाए कि ठीक है इसमें से इवन नंबर निकालो या फिर वो नंबर निकालो जो थ्री से डिविजिबल है, तो आप क्या करेंगे, थ्री से सारे नंबर्स में डिवाइड करेंगे और जिनका जिनका रिमाइंडर जीरो आएगा, जैसे मान लीजिए अगर इसको हम ट्वेल्व कर देते हैं तो उसमें रिमाइंडर कुछ नहीं आएगा, तो ये जीरो देगा। तो इससे आप आइडिया लगा सकते हैं कि जो भी नंबर अगर उसका रिमाइंडर जीरो आ रहा है वो डिविजिबल है। तो इस तरह के इसके यूज केस हो सकते हैं, इसके और भी यूज केस होते हैं, हम आगे आने वाली वीडियोज में देखेंगे उसके बारे में। बट अभी आप ये समझिए कि स्लैश जो है ये आपको कंप्लीट रिजल्ट देता है और परसेंटेज क्या है कि वो जस्ट आपको रिमाइंडर देता है। तो ये हो गया हमारा डिवीजन का। देन इसके बाद बचा हमारा सब्सट्रैक्शन। हमने एडिशन देखा, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन, एक बचा है सब्सट्रैक्शन। सब्सट्रैक्शन का भी सेम है, एक्स माइनस वाई आप कर दीजिए यहाँ पे, आपको ट्वेल्व माइनस फोर करके ये, आ, ये माइनस था, मैंने इक्वल्स टू लिख दिया है, ठीक है। ये ट्वेल्व माइनस फोर करके एट दे देगा। आप चाहे तो सिंगल लाइन में लिख सकते हैं, जैसा यहाँ पे हम लिख रहे थे। ये आपको माइनस में भी रिजल्ट प्रोड्यूस करके देगा। ओके, यहाँ पे हमने वेरिएबल गलत यूज किया है प्रिंट कराने के लिए। ये देखिए ऊपर वाले का रिजल्ट एट आया, नीचे वाले से हमें माइनस वन आया। तो ये थे हमारे कुछ बेसिक Arithmetic operator. इन ऑपर-, इन operators का यूज करके हम मतलब कंडीशन क्रिएट करते हैं। आपको यूज केस के हिसाब से आपको कोई ऐसा फंक्शन इवेल्युएट करना है, कोई एक्सप्रेशन इवेल्युएट करना है, तो वहाँ पे ये यूज होते हैं। अभी हम अगला अपना ऑपरेटर देखते हैं, वो है हमारा string operator. String operator क्या है, जो मेनली अगर आप देखिए डेफिनेशन तो in addition to comparison operators which can be used on string values, the concatenation operator plus concatenates two string values together returning another string that is the union of the two operand. इसका मतलब क्या है, कॉन्कैटिनेशन क्या मतलब क्या है कि दो string को, जैसे मान लीजिए आपने कुछ नेम दिया deeplylearn इन दोनों को ये ऐड कर देगा, कॉन्कैटिनेट कर देगा। कॉन्कैटिनेट का मतलब एक साथ लेके आएगा। जैसे मान लीजिए यहाँ पे एग्जांपल में दिया है console dot log my plus quote में string, इसको जब ये रिजल्ट करेगा तो ये इस तरह से प्रिंट करेगा। अभी इसका मैं आपको एक बेसिक सा एग्जांपल देता हूँ। जैसे मान लीजिए कि आपने, जैसे मान लीजिए मैं बोल रहा हूँ string one आपको पता है string को हमेशा हम कोट में लिखते हैं। यहाँ मान लीजिए हमने दिया डीपली, देन हम एक दूसरा string क्रिएट करते हैं, इसको कॉपी किए, यहाँ पेस्ट किए, इसको string टू कर देते हैं और इसको डीपली को हम लर्न मान लीजिए कर दिए थे। अभी हम दोनों को जोड़ते हैं, कंसोल डॉट लॉग में S T R one plus S T R two. अभी इसको आप रन करिए, ये देखिए ये दोनों को ऐड करके दे दिया। तो string operator में सिंपल आप यही समझ लीजिए कि दो, जहां भी दो string होंगे उनको आपको जोड़ना है। तो string के केस में, जैसे मैथ के केस में तो हम उसको एडिशन बोलते हैं, बट string जहां भी हो उस केस में इसको कंकैटिनेशन बोलते हैं। दो string का कंकैटिनेशन है। आप चाहें जैसे मान लीजिए दोनों के बीच में आपको स्पेस देना है तो आपको अपने string में ही स्पेस देना पड़ेगा, कोट के बाद या कोट से पहले जहां भी आपको स्पेस चाहिए। जैसे मान लीजिए हमें दोनों वर्ड्स के बीच में चाहिए तो हम चाहे तो इस वर्ड में एक एक्स्ट्रा स्पेस दे दें या इस वर्ड में दे दें, तो ये जैसे ही ऐड होगा वो स्पेस भी, स्पेस को भी string कंसिडर करेगा। कोट के अंदर जो भी आप स्पेस देंगे वही कंसिडर होगा। कोट से पहले जैसे मान लीजिए यहाँ पे मैंने दे दिया तो इसको कंसिडर नहीं करेगा, उसको निगलेक्ट कर देगा। देखिए उसको नहीं दिया। जैसे मान लीजिए अगर हम डीपली में ऐसे कर दें यहाँ पे तो ये भी लेगा। मान लीजिए हमने डबल स्पेस कर दिया तो ये डबल स्पेस प्रिंट होगा डीपली। देखिए यहाँ पे डबल स्पेस है। तो ये है हमारा string operator. String operator कुछ नहीं है, आप समझिए कि अरिथमेटिक का एडिशन है but on the string. Arithmetic में क्या था कि हम नंबर्स पे एडिशन परफॉर्म करते हैं, बट यहाँ पे string पे करेंगे और इसमें इसको बोलेंगे कंकैटिनेशन। नेक्स्ट देखते हैं हम comparison operator. ये थोड़ी समझने वाली चीज है, इसमें आपको थोड़ा ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा। ये क्या है, आप डेफिनेशन देखिए। A comparison operator compares its operands and returns a logical value based on whether the comparison is true. इसका मतलब क्या है कि जो भी आप ऑपरेंड यूज करते हैं और जो आप operator use किए हैं उसके बेसिस पे ये उसको कंपेयर करेगा और एक लॉजिकल वैल्यू, लॉजिकल वैल्यू क्या होती है, जो हमने पहले देखा था, जो बुलियन वैल्यू होती है उसी को लॉजिकल वैल्यू बोलते हैं। मतलब कि या तो ये ट्रू होगा या फॉल्स होगा। ट्रू एंड फॉल्स के फॉर्म में आपको रिजल्ट मिलेगा, इधर ट्रू हो सकता है या फॉल्स हो सकता है। अब इसमें ऑपरेंड्स क्या हो सकते हैं, ऑपरेंड्स मतलब जिसको आप कंपेयर करेंगे वो हो सकता है आपका न्यूमेरिकल वैल्यू हो सकता है, string हो सकता है, लॉजिकल हो सकता है, ऑब्जेक्ट वैल्यू हो सकता है। न्यूमेरिकल कहने का मतलब क्या है, जैसे हम बोल रहे हैं कि भाई चेक करो कि थ्री एंड फोर इक्वल है कि नहीं, three is greater than four और नॉट, ये ट्रू या फॉल्स में रिजल्ट देगा। वैसे string हो गया, आपको किसी के दो नेम को कंपेयर करना है कि दोनों नेम सेम है या नहीं है। लॉजिकल में क्या है कि आपको ट्रू फॉल्स को कंपेयर करना है। ऑब्जेक्ट में क्या है, जो हमने देखा था की वैल्यू पेयर का जो हमारा ऑब्जेक्ट है जिसको करली ब्रेसेस में लिखते हैं, उसके वैल्यूज को भी हम कंपेयर कर सकते हैं, उसको भी कंपेयर कर सकते हैं।
बस इसमें एक ध्यान ये देना है कि strings are compared based on the standard lexicographical ordering. Lexicographical क्या होता है, जैसे मान लीजिए कि कुछ नेम है, फॉर एग्जांपल जैसे मान लीजिए यहाँ पे डीपली है और यहाँ पे आ, दीपक है, तो इसको आप कंपेयर करेंगे तो किसको ग्रेटर बोलेगा, किसको लेस बोलेगा, किस केस में ट्रू होगा। तो ये क्या करेगा, सबसे पहले पहला अक्षर लेगा, डी लेगा, दोनों में कंपेयर करेगा तो बोलेगा ओके ठीक है ये तो सेम है। फिर नेक्स्ट पे जाएगा, ई पे जाएगा, दोनों सेम है। फिर नेक्स्ट वाले ई पे जाएगा, ये भी सेम है। फिर फोर्थ कैरेक्टर पी है, इस पे जाएगा, सेम है। फिर एल एंड ए, यहाँ पे उसको डिफरेंस मिलेगा। तो इसकी जो वैल्यू एक आस्की वैल्यू होती है हर कैरेक्टर की, उसके बेसिस पे ये आपको रिजल्ट देगा, वो मैं आपको आगे बताऊंगा। तो string के कंपैरिजन में बस ये थोड़ा सा ध्यान देना है। तो अभी देखते हैं कि हमारे बेसिक comparison operators कौन कौन से हैं। तो पहला है हमारा इक्वल, इसको डबल इक्वल्स टू से डिनोट करते हैं। जो इक्वल operator है इसका मतलब कि आपको चेक करना है कि दो वैल्यूज इक्वल हैं या नहीं है। तो देखते हैं, मान लीजिए मैंने दो वेरिएबल क्रिएट किया, जैसे मान लीजिए मैंने वेर एक्स क्रिएट किया, एक्स में मैंने दिया ट्वेल्व, वेर वाई दिया, वाई में मैंने दिया टेन। अब मुझे चेक करना है कि दोनों इक्वल हैं कि नहीं है। कंसोल डॉट लॉग किया, आपको पता है कि डबल इक्वल्स टू यूज करते हैं, x double equals to y. अभी हम इसको रन कर सकते हैं। रन करते हैं, ये क्या बोला है, फॉल्स। आपको पता है कि ये लॉजिकल वैल्यू ही रिटर्न करते हैं, based on that it returns a logical value. तो आप देख सकते हैं ये फॉल्स बोल रहा है, इसका मतलब कि दोनों इक्वल नहीं है। अगर मैं इन दोनों को इक्वल कर दूं तो अब क्या होगा, अभी ये ट्रू हो गया। तो ये है हमारा बेसिक इक्वल comparison operator. अगर मुझे चेक करना है कि दोनों not equal हैं क्या, तो जैसे मान लीजिए नॉट अगर यूज करना है तो इसके सामने एक्सक्लेमेटरी साइन लगा दीजिए। ये क्या बोला है, फॉल्स। मतलब हम उसको बोल रहे हैं कि x not equals to y, अगर ये इक्वल नहीं होगा तो ये ट्रू देगा, अगर इक्वल है तो फॉल्स देगा। अगर, अगर मैं अब मान लीजिए इनको मैं अनइक्वल बनाता हूँ, ये ट्वेल्व है ये फोर्टीन है, इस केस में ये ट्रू देगा क्योंकि ये कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है। हम इसको बोल रहे हैं कि भाई नॉट इक्वल टू वाई है और correct, yes it is not equal to y, तो इस केस में हमें ट्रू मिल गया। अब ये जो इक्वल एंड नॉट इक्वल है, इसी का एक फॉर्म होता है डीपली। यहाँ पे देखिए मैं बताता हूँ, स्ट्रिक्ट इक्वल इसको बोल सकते हैं या डीपली इक्वल बोल सकते हैं। Strict, strict equal and strict not equal. इसमें क्या होता है कि ये देखिए यहाँ पे अगर आप डेफिनेशन देखिए तो returns true if the operands are equal and of the same type. और नॉट के केस में भी यही है कि जो ऑपरेंड्स है not equal and are different type.
अब इसका मतलब क्या है, पहले हमने देखा था कि जो हमारा टाइप होता है, जैसे मान लीजिए कि जो टाइप ऑफ operators मैंने आपको बताया था शुरू में ही, अगर x का टाइप चेक करिए तो ये क्या आएगा नंबर, और y का टाइप चेक करिए ये आएगा नंबर, ठीक है। तो अब इस पे हम डीपली इक्वल लगाते हैं, स्ट्रिक्ट इक्वल का पहले देखते हैं। तो ये होता है ट्रिपल इक्वल्स टू का साइन होता है, डबल इक्वल्स टू आपका नॉर्मल इक्वलिटी है, triple equals to strict equal है। अब ये देखिए फॉल्स बोला है क्योंकि वैल्यू डिफरेंट है। अभी मैं वैल्यू सेम करता हूँ तो इस केस में ये ट्रू देगा। अब क्या करता हूँ कि y को मैं string बना देता हूँ। अब इस केस में क्या हुआ कि पहला वाला हमारा वैल्यू तो दोनों में 12 है, बट पहले का जो टाइप है आपको पता है कि वो नंबर है, और दूसरे का अगर आप टाइप देखेंगे तो ये आपका string हो गया। तो अब देखते हैं ये क्या बोलता है। अब देखिए ये फॉल्स हो गया। इसका मतलब क्या है कि अगर मैं इसको डबल इक्वल्स टू करके एक बार दिखाता हूँ आपको, डबल इक्वल्स टू में ये अभी भी ट्रू है, यानी कि जो डबल इक्वल्स टू है वो आपके वेरिएबल का टाइप नहीं चेक करता है, वो बस वैल्यू चेक करता है। दोनों वैल्यू सेम है तो आपको ट्रू देगा। बट ट्रिपल इक्वल्स टू क्या है, इसीलिए इसको स्ट्रिक्ट इक्वल बोलते हैं, क्योंकि ये जो आपके ऑपरेंड्स हैं यानी एक्स एंड वाई, इनके टाइप को भी वो कंपेयर करता है। तो उसको मिला कि ओके ठीक है, एक्स हमारा भाई नंबर है, ये जो है हमारा नंबर है, और वाई जो है ये हमारा string है। तो नंबर और string तो बराबर हो नहीं सकते, इसलिए ये फॉल्स दे रहा है। तो ये होता है हमारा स्ट्रिक्ट इक्वल, और ऐसा ही होता है हमारा स्ट्रिक्ट नॉट इक्वल। अब इस केस में देखिए, अब ये क्या बोला, ये बोल रहा है ट्रू है। कैसे ट्रू हो गया, यहाँ पे वैल्यू तो सेम है, अगर हम ऐसे कर दें तो ये देखिए फॉल्स बोल रहा है। फॉल्स क्यों बोल रहा है, ये नॉट इक्वल टू नहीं है, ये हम मतलब इसको बोल रहे हैं कि x not equals to y, मतलब कि x अगर हम इसको 13 कर दें, अगर ये नॉट इक्वल टू होगा तो ये ट्रू देगा, बट अगर हम यहाँ पे ट्रिपल कर दें तो भी ट्रू दे रहा है। अब मान लीजिए इसको मैं string नहीं किया तो भी ट्रू है। इसका मतलब सिंपल सा मतलब ये है कि अभी आप समझिए इसको ध्यान से कि जो नंबर पहले पहले तो ये दोनों हम नंबर लेके चलते हैं, इसको मैं हटा देता हूँ, दोनों नंबर है तो इसका अगर आप डेफिनेशन देखिए तो ये क्या बोलता है, returns true if the operands are of same type. Same type का अगर ऑपरेंड है तो ये ट्रू करेगा, बट नॉट इक्वल, इक्वल नहीं होना चाहिए या डिफरेंट टाइप का हो। सिंपल से मतलब अगर दोनों डिफरेंट है तो ये ट्रू ही आएगा, क्योंकि हम नॉट इक्वल टू चेक करें तो ये ट्रू है भाई, करेक्ट है। अब अगर इसका हम टाइप चेक करें अब क्या है कि हमने टाइप भी डिफरेंट कर दिया तो ये भी ट्रू आएगा। बट इसको हम normal not equal to check करते हैं तो जैसे मान लीजिए पहले हमारा दोनों नंबर है तो ट्रू आया। अब हम इसको string कर देते हैं तो भी ट्रू आएगा, और इसको हमने 12 कर दिया तो फॉल्स आएगा। फॉल्स क्यों आया? क्योंकि नंबर ये दोनों सेम है और जो हमारा उसका टाइप है वो भी डिफरेंट है, तो दोनों डिफरेंट है इसलिए ये फॉल्स आया। अभी देखते हैं अगला हमारा greater than sign. Greater than क्या है? ये आपको बस कंपेयर करेगा दो वैल्यूज ग्रेटर है या नहीं है। अगर ग्रेटर पहला वाला जो ऑपरेंड के आपके, जैसे मान लीजिए आपने ऐसे दिया x is greater than y, अगर ये x बड़ा होगा तो आपको ट्रू मिलेगा, अदरवाइज फॉल्स मिलेगा। तो इस केस में फॉल्स मिलेगा, क्यों? क्योंकि हम बोल रहे हैं x is greater than y, तो x y से बड़ा नहीं है बल्कि उसके इक्वल है। तो इसी के साथ हमारा एक नेक्स्ट operator आएगा x is greater than और इक्वल टू y, तो उसका सिंबल ये है ग्रेटर एंड इक्वल। तो ये देखिए ये ट्रू हो गया। अभी मान लीजिए हम लेस देन वाला चेक करते हैं, लेस देन चेक किए तो इस केस में भी वही है, तो लेस देन और इक्वल टू का साइन आएगा, तो इस केस में ये ट्रू होगा। तो ये था हमारा greater than and less than. अब मान लीजिए x is less than, मान लीजिए इसको मैंने 14 किया तो ये हमारा ट्रू आएगा क्योंकि yes x is less than 14। तो ये हमारा हो गया greater than and less than. तो ये थे हमारे कुछ बेसिक operators जिसमें हमने देखा कि बेसिक हमारे कौन कौन से, जैसे असाइनमेंट हो गया, arithmetic, string and comparison operator. इसका हम और आगे यूज करेंगे जब हम फंक्शन क्रिएट करेंगे, उसमें कुछ लॉजिक लिखेंगे, कुछ रियल लाइफ के प्रॉब्लम्स को सॉल्व करेंगे, तो उन सब में इन operators का यूज होगा। वहाँ पे आपको और क्लियरिटी इसकी आएगी कि एग्जैक्टली इसका यूज कैसे हो रहा है। अभी आप इसको आइडिया लगाइए, इस पे आप प्रैक्टिस करिए, डिफरेंट क्वेश्चन सॉल्व करिए, लाइक दो आप वेरिएबल क्रिएट करिए, उनका ऑपरेट उस पर डिफरेंट ऑपरेशन परफॉर्म करिए, कंपैरिजन करिए और समझिए कि ये comparison operators एग्जैक्टली कैसे वर्क कर रहे हैं। तो फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching, please subscribe, like and share this channel. Thank you.